दोस्तों बिग बॉस की कई ऐसे कंटेस्टेंट्स है जो कि बिग बॉस को काफी क्लोजली फॉलो करते हैं और आई दिन अपना रियक्शन भी देते हैं इस पर ऐसे में बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट राजीव अधातिया ने भी ईशा अभिशेक और आईशा मुनवर के गेम पर अपना रियाक्शन दिया है जहां राजीव ने ट्वीट करके लिखा है कि अभिशेक जो है वो मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं डिस्टेंस और काम लेकिन ईशा जो है वो लगाता उनको इंस्टिगेट कर रही है उनको प्रोवोक कर रही है ताकि वो कुछ रियाक्शन दे इशा को इस वक्त अभिशेक को अकेला छोड़ देना चाहिए लेकिन वो यही कोशिश कर रही है कि वो अपना आपाख हो दे और इशा जो है वो नॉन स्टॉप अभिशेक के फेस पर चड़ कर बात कर रही है ऐसा क्यों उसको उसकी तरह रहने दो फेल इस पर यूजर्स के भी कई रियक्शन आये हैं जहां कि यूजर का कहना है आई थिंग अभिशेक ने ऐसा पहले ही बोला है कि ईशा यहां पर अभिशेक की इमेज खराब करने ही आई है लाइक काइंड ओफ गेनिंग सिंपती एड़ एंड वो बाहर निकलते ही समर्थ को भी छोड़ देगी इस पर एक और यूजर का कहना है कि मेकर्स जो है वो अभी को डाउन दिखाना चाहते हैं इसलिए ये सब कर रहे हैं शेम ऑन यू मेकर्स किसी को मैंटल टॉर्चर इतना भी नहीं करना चाहिए वैल इस पर एक और यूजर ने कहा है कि मेरा भी एक्जैक्ली यही पॉइंट है कि ईशा और उसका जो बॉइफरेंड है चिंटू वो लगाता और उसको इंस्टिगेट कर रहे हैं और वो सच में एक वैम्प है और अबिशेक जो है वो बहुत जादा स्ट्रॉंग है पर दोस्तों इस से साफ पता चलता है कि बाहर जो लोग है वो बहुत ही जादा अबिशेक की गेम को पसंद कर रहे हैं और उन्हें सपोर्ट भी कर रहे हैं इसके अलावा राजीव ने ए के साथ आईए जो कि साफ नसर आ रहा है मुनवर को भी रियालिटी में अभी शेक की बात सुनने की जरूरत है वैल इस पर भी कई रियाक्शन सामने आये हैं जहां एक यूजर का कहना है कि मुनवर अंडेस्टूड एवरिटिंग वेरी वेल पर मुनवर जो है ना वो करने तो आई थी लेकिन वो अपने लिए फेम कमाने के लिए भी आई थी यही उसका मोटिव है जिस पर एक और यूजर का यह कहना है कि मुनवर गलत है इसलिए मुनवर का बॉडि लैंग्वेज और बिहेवियर सब कुछ चेंज हो गया अचानक से आईलोव नाजिला से व प्रिपेरिंग वेल दोस्तों यूजर्स के रियाक्शन्स तो आपने जान ही लिए हैं लेकिन आपका इन सब चीजों को लेकर क्या है कहना हमें कॉमें सेक्षन में जरूर बताना साथ ही ऐसी टीवी और बॉलिवुड से जुड़ी तमाम खबरे जानने के लिए आज ही फिर्म करना बिलकुल न भूले